नमस्कार and welcome to my YouTube channel English For All. This is Manish Rai. आज वर्ग दस से Panorama English Reader part 2। जी, आज वर्ग दस की जो सप्लीमेंट्री रीडर है उससे पहला चैप्टर January Night लेकर के हम आए हुए हैं। तो आइए बच्चों, January Night पूस की रात, जिसको Premchand ने लिखा है, Premchand के बारे में आप बहुत कुछ जानते होंगे। तो आइए आज January Night की शुरुआत करते हैं। बच्चों आइए पहले Premchand के बारे में जानते हैं। बच्चों Premchand राय, सॉरी, Premchand का असली नाम था धनपत राय। जी, Premchand का असली नाम था धनपत राय। धनपत राय का जन्म 1880 में हुआ था और इनकी मृत्यु 1936 में हुई थी। आप याद रखेंगे बच्चों कि Dhanpat Rai born in Banarasi, Varanasi on July thirty first eighteen eighty. इकतीस जुलाई 1980 को धनपत राय का जन्म वाराणसी उत्तर प्रदेश में हुआ था। Was a prolific writer of both Hindu and Urdu. बच्चों हिंदी एंड उर्दू, यानी हिंदी के भी ये प्रोलिफिक राइटर थे, साथ साथ ये उर्दू के भी प्रोलिफिक राइटर थे। प्रोलिफिक राइटर उस राइटर को कहते हैं जिसने बहुत सारी रचनाएं की हैं, जिन्होंने बहुत सारे लेख लिखे हैं, उनको बोलते हैं प्रोलिफिक राइटर। तो हिंदी के साथ साथ उर्दू भी, आ, उर्दू में भी रचनाएं Premchand करते थे। He changed his pen name to Premchand. जो पेन नेम देख रहे हैं ना, पेन नेम का अर्थ समझिए, पुस्तक, लेख आदि में लेखक द्वारा वास्तविक नाम के बदले प्रयुक्त नाम को पेन नेम कहते हैं। आप इसको उपनाम भी कहते हैं। तो he changed his pen name to Premchand after his book Soze Watan was banned. Banned का मतलब होता है बच्चों प्रतिबंध लगा देना। बाय the then, the then का मतलब होता है तत्कालीन, यानी उस समय की, और ब्रिटिश गवर्नमेंट का अर्थ हुआ ब्रिटिश हुकूमत, यानी ब्रिटिश हुकूमत के द्वारा जब इनकी पुस्तक सोजे वतन पर प्रतिबंध लगा दिया गया, तब धनपत राय ने अपना नाम Premchand कर लिया और Premchand के नाम से ही, आ, पुस्तकें लिखने लगे। He wrote about the realities of life. बच्चों ही रोट अबाउट यानी Premchand, जिनका असली नाम था धनपत राय, रोट अबाउट लिखा करते थे about the realities of life, जीवन के हकीकतों के बारे में। रियलिटीज़ का मतलब होता है हकीकत, सच्चाई, जीवन की हकीकतों के बारे में, जीवन की सच्चाई के बारे में लिखते थे। एंड द वेरियस प्रॉब्लम्स, और बहुतेरी समस्याएं। वेरियस प्रॉब्लम्स का मतलब होता है बहुतेरी समस्याएं। And the various problems faced by the common man in a turbulent society. जो टर्ब्यूलेंट का मतलब होता है अशांत। तो बच्चों ये कह रहे हैं कि उस समय भारत का जो समाज था वह अशांत समाज था, हंगामेदार समाज था। तो कह रहे हैं कि हंगामेदार समाज में कॉमन मैन, आम आदमी के द्वारा जो विविध प्रकार की समस्याओं का सामना किया जा रहा था और जीवन की हकीकतों के बारे में Premchand लिखा करते थे। ही फोकस्ड चीफली, फोकस का मतलब होता है बच्चों ध्यान देना। He focused chiefly on rural India. Rural India का मतलब होता है ग्रामीण भारत। Premchand मुख्य रूप से, चीफली का मतलब होता है मुख्य रूप से, Premchand मुख्य रूप से ग्रामीण भारत पर ध्यान देते थे। अर्थात इनकी लेखनी जो कुछ भी लिखती थी ना, तो इनके लेखन के केंद्र में ग्रामीण भारत रहता था। एंड द एक्सप्लाइटेशन, और बच्चों जो आप ये एक्सप्लाइटेशन देख रहे हैं ना, एक्सप्लाइटेशन का मतलब होता है शोषण या दहन, सॉरी दोहन। तो Premchand ग्रामीण भारत पर ध्यान देते थे। एंड द एक्सप्लाइटेशन और शोषण, दोहन, faced by a common villager, एक आम ग्रामीण, एक साधारण ग्रामीण की जो शोषण होता था ना, उस पर भी ये ध्यान देते थे। At the hands of, at the hands of का मतलब होता है के हाथों, प्रीस्ट्स का मतलब पुजारी, लैंडलॉर्ड्स का मतलब होता है भूपति, जमींदार, और लोन शार्क्स का मतलब होता है बच्चों सूदखोर। यानी सूदखोरों, जमींदारों और पुजारियों के हाथों आम आदमी का जो शोषण होता था और जो ग्राम में जीवन था, Premchand के जो लेख होते थे ना, उसी पे मुख्यतः आधारित होते थे। ही अल्सो एम्फेसाइज्ड, बच्चों एम्फेसाइज्ड का अर्थ होता है जोर देना। He emphasized on the unity of Hindus and Muslims. Premchand साहब हिंदू और मुस्लिम एकता पर भी बल देते थे, जोर देते थे, एम्फसाइज करते थे। Some of his well known works, well known works का मतलब होता है विख्यात कृतियाँ, विख्यात रचनाएं। Premchand की कुछ विख्यात रचनाएं और कृतियों का नाम मैं पढ़ रहा हूँ, सुनिएगा। गोदान, गबन, कर्मभूमि, प्रतिज्ञा एटसेट्रा। ये इनकी बच्चों कालजयी रचनाएं हैं। आप भी जब और बड़े हो जाओगे तो इन रचनाओं को जरूर पढ़ना और ग्रामीण भारत को समझने की कोशिश करना कि कैसे ग्रामवासियों का शोषण प्रीस्ट के द्वारा, भूपति के द्वारा, सूदखोरों के द्वारा ब्रिटिश हुकूमत में किया जाता था। आइए January Night, पूस की रात को आगे बढ़ाते हैं। बच्चों इसके चार पार्ट हैं। मैं कोशिश कर रहा हूं कि पार्ट वन और पार्ट टू की वीडियो आज बनाऊं और पार्ट थ्री और पार्ट फोर की वीडियो नेक्स्ट टाइम। आइए शुरू करते हैं बच्चों। Halku came in and said to his wife. Halku came in, Halku घर के अंदर आया, and said to his wife, और अपनी पत्नी से कहा। हल्कू बच्चों चीफ कैरेक्टर है इस January Night, पूस की रात की। Halku came in and said to his wife, Halku अंदर आया और अपनी पत्नी से कहा। द लैंडलॉर्ड इज कम भी पढ़ सकते हैं, हैज कम भी पढ़ सकते हैं। द लैंडलॉर्ड इज कम, अरे भूपति आए हुए हैं, जमींदार आए हुए हैं, जमीन के मालिक आए हुए हैं, जिनकी ज़मीन पे हम लोग खेती करते हैं वो आया हुआ है।
गेट द रुपीज, गेट का मतलब लाओ, गेट का मतलब होता है जाओ और ले करके आओ। और जो ये देख रहे हैं बच्चों सेट असाइड, इसका मतलब होता है भविष्य के, भविष्य में काम आए, इसलिए जो कुछ भी आप बचा करके रखे हो वह वस्तु। तो कह रहे हैं get the rupees you set aside, यानी जाओ और जिन पैसों को बचा करके रखा है ना उसे ले करके आओ। I will give him the money, मैं जमींदार को, भूपति को, मैं उस, अ, जिसके, जिसकी भूमि पे हम लोग खेती करते हैं ना, ये पैसे मैं उसको दे दूंगा। And somehow or other we will get along without it, और किसी प्रकार से इस पैसे के बिना हम लोग गुजारा कर लेंगे, हल्कू ने अपनी पत्नी से कहा। पत्नी का जवाब सुनिए। मुन्नी हैड बीन स्वीपिंग, मुन्नी इनकी पत्नी का नाम था, वो झाड़ू लगा रही थी घर में। शी टर्न्ड अराउंड, वह Premchand धनपत राय की, सॉरी, वो हल्कू की तरफ मुड़ी। टर्न अराउंड का मतलब होता है बच्चों मुड़ना। वह हल्कू की तरफ मुड़ी एंड सेड, और कहती है, सुनिए, but there is only three rupees, तीन ही रुपए तो हैं। If you give them to him, अगर ये तीन रुपए आप जमींदार को दे दो, खेत के मालिक को दे दो, where is the blanket going to come from, तो कंबल कहाँ से खरीदोगे? पूस की रात है, सर्दी बढ़ती जा रही है, तीन ही रुपए बचा करके रखे हैं, ये तीन रुपए भी अगर आपने उनको दे दिया तो कंबल कहाँ से खरीदोगे? How are you going to get through the January nights in the fields, अरे खेतों में इस पूस की रात को कैसे तुम सहन कर पाओगे? कंबल के बिना खेतों में इस पूस की रात को कैसे सहन कर पाओगे? टेल हिम, जा कर के कह दो, we will pay him after the harvest, उपज हो जाने के बाद, फसल हो जाने के बाद हम लोग उनका पैसा चुका देंगे। नॉट राइट नाउ, अभी हम लोग उनको पैसा नहीं देंगे, जा कर के कह दो। For a moment Halku stood hesitating, बच्चों हेजिटेट का मतलब होता है हिचकिचाना। फॉर ए मोमेंट यानी एक पल के लिए, हल्कू स्टूड हेजिटेटिंग, हल्कू अनिश्चित दशा में वहीं पे खड़ा रहा। January was on top of them, यानी पूस सर पर आ गया था, यानी पूस सर पर आ गया था, मतलब ठंडी बहुत तेजी से बढ़ रही थी। विदाउट ए ब्लैंकेट, ब्लैंकेट का मतलब होता है बच्चों कंबल। Without a blanket he could not possibly sleep in the fields at night, कंबल के बिना हल्कू रात में अपने खेतों में सो नहीं सकता था। और इसी कंबल को खरीदने के लिए वो पैसे बचा करके रखे गए थे, लेकिन आज वो ज़मीन का किराया मांगने के लिए ज़मींदार आ गया था, इसलिए ये चर्चा पति पत्नी में चल रही है। बट द, आगे देखिए बच्चों, but the landlord would not be put off, Uh, he would threaten and insult him. So what did it matter if they died in the cold weather as long as they could just take care of his calamity right now? Calamity का मतलब होता है बच्चों बला, आपदा या विपता। वो कह रहे हैं कि the landlord would not be put off. Put off का मतलब होता है टाल देना। अरे लैंडलॉर्ड को पैसे देने हैं, मना नहीं किया जा सकता, लाओ पैसे दे दो, मैं उसको दे दूं। अगर नहीं दिए, he would threaten insult me. Threaten का मतलब होता है धमकी देना और इंसल्ट का मतलब होता है अपमान करना। अरे वो पैसे नहीं दिए गए तो वो, वो डराएगा भी, धमकाएगा भी, गालियां भी बकेगा। So what did it matter if they died in the cold weather as long as they could just take care of his current now? अरे बला से ठंडी में मरेंगे, पहले ये बला तो सिर से टल जाए। अरे मालिक आकर के खड़ा हुआ है, अरे रुपए दे दो, इस बला को पहले टालो। अरे पूस की रात तो कुछ दिनों की बाद आने वाली है ना, बाद में भले ठंडी से मरेंगे, पहले इस बला को टालो। As he thought this, as he thought this, हल्कू जैसे ही इस बात को सोचा, he moved his heavy body and came close to his wife. बच्चों अब इसका शरीर भारी हो गया था, कर्ज के बोझ से दबा हुआ यह व्यक्ति था, समझ में नहीं आ रहा था क्या करें। इसी सोच के साथ he came close to his wife, वो अपनी पत्नी मुन्नी के करीब आया। ट्राइंग टू कोक्स, कोक्स का मतलब होता है बच्चों बहलाना फुसलाना। पत्नी को बहलाने फुसलाने की कोशिश करते हुए ही सेड, उन्होंने कहा, come on give it to me, अरे यार पैसे दे दो, I will figure out some other plan, हम लोग कुछ नई योजना बनाएंगे, कुछ नया जुगाड़ करेंगे, कंबल का भी पैसे दे दो प्लीज़। अपनी पत्नी को फुसलाते हुए हल्कू ने कहा। Munni drew away from him, drew away from him, Munni हल्कू से दूर हटते हुए, अब इनके करीब जो थी ना, दूर हटते हुए क्या कहती है सुनिए। हर आईज एंग्री, उनकी उसकी आंखों में गुस्सा था और गुस्से से कांपते हुए she said, पत्नी ने हल्कू से कहा, you have already tried some other plan, अरे पहले भी कई योजनाएं तुम कंबल के लिए बना चुके हो। You just tell me what other plan can be found, just तुम मुझे ये बताओ कि वो कौन सी योजना है जो तुमने कंबल खरीदने के लिए बनाई है, कृपया मुझे बता दो। Is somebody going to give you a blanket, क्या कोई तुमको खैरात में कंबल दे देगा जिसे ओढ़ करके तुम खेत की पहरेदारी कर सको और अपने आप को ठंडी से बचा सको। God knows how many debt, debt का मतलब होता है बच्चों कर्ज। God knows how many debts are always left over that we can not pay off, और पे ऑफ का मतलब होता है बच्चों चुका देना। मुन्नी झुंझला करके कहती है पता नहीं कितनी कर्ज है जो चुकती ही नहीं। गॉड नोज, मुन्नी कहती है सुनिए बच्चों, God knows how many debts are always left over, पता नहीं कितनी कर्ज है हम लोगों पे, that we can not pay off, जिसको हम लोग चुका ही नहीं पाते। यानी कर्ज से दबा हुआ यह परिवार है। मुन्नी कहती है पता नहीं कितनी कर्ज है जो चुकती ही नहीं। What I से, सुनो मैं क्या कहती हूँ, सुनो।
What I say is give up this tenant farming. ये जो बच्चों टेनेंट देख रहे हैं ना, इसका मतलब होता है किराया दे करके किसी की भूमि उपयोग करना। तो ये कह रहे हैं कि मैं तो कहती हूँ गिव अप, गिव अप का मतलब होता है छोड़ दो, त्याग दो, दिस टेनेंट फार्मिंग, ये किराए की खेती को छोड़ दो, त्याग दो। The work is, the work is killing you, whatever you harvest goes to pay up the arrears. Arrears का मतलब होता है बकाया। अरे हल्कू मियाँ, what ever you harvest, जो कुछ भी तुम उपज के रूप में प्राप्त करते हो, goes to pay up the arrears, वो बकाया चुकाने में चला जाता है। So why not finish with it. तो अच्छा ये, ये होगा कि इस खेती को ही छोड़ दो, इस बला को ही छोड़ दो कि इससे हमें कुछ लाभ भी नहीं होता और ठंडी में हमें ठंड से मरना पड़ता है, और ऊपर से the work is killing you, और काम करते करते तुम्हारी जान भी जाने वाली है। देखिए बच्चों, पत्नी कहती है were we born just to keep paying off debts, क्या हम लोग कर्ज चुकाने के लिए ही पैदा हुए हैं? हल्कू से मुन्नी पूछती है कि क्या हम लोग कर्ज चुकाने के लिए ही पैदा हुए हैं? अरे earn some money for your own belly, belly का मतलब होता है पेट। अरे अपने पेट के लिए भी कुछ पैसे कमाओ, तुम तो जो कुछ भी कमाते हो वो तो कर्ज में ही चला जाता है, वो तो बकाये में ही चला जाता है। अरे कुछ अपनी पेट के लिए भी मजदूरी कर लो। Give that kind of farming, अरे वो किराए की खेती छोड़ दो, प्लीज़ किराए की खेती छोड़ दो, मजदूरी करो लेकिन किराए की खेती मत करो। I won't give you the money, won't, मैं तुम्हें पैसे नहीं दूंगी, मैं तुम्हें ठंडी से मरने नहीं दूंगी, तुम्हें कंबल खरीदना ही होगा, इसलिए मैं वो तीन रुपये तुम्हें नहीं दूंगी। मुन्नी ने हल्कू को कहा। सुनिए, सैडली हल्कू सैड, उदास होकर के, उदास होकर के हल्कू ने कहा, then I will have to put up with his abuse. ये जो पुट अप विथ देख रहे हैं ना बच्चों, पुट अप विथ का मतलब होता है बर्दाश्त करना। अरे पैसे नहीं दोगी, देन, देन का मतलब होता है तब, I will have to put up with his abuse, तब तो मुझे उसकी गालियाँ सुननी पड़ेगी, तब तो मुझे उसकी गालियों, गालियाँ बर्दाश्त करनी पड़ेगी। लूजिंग हर टेम्पर, टेम्पर का मतलब होता है बच्चों गुस्सा। Losing her temper Munni said, है ना, why should he abuse you, is this his kingdom. Kingdom का मतलब होता है राज्य। कहना ने गुस्सा, गुस्सा करते हुए मुन्नी ने कहा कि वह तुम्हें गाली देगा। अरे गाली क्यों देगा? इज दिस इज किंगडम, क्या यह उसका राज्य है कि जो मर्जी वो करेगा, तुम्हें गाली देगा, धमकी देगा, धौंस जमाएगा तुम पे, क्या ये उसी का राज्य है? But as she said it her brows relaxed from the frown.
लेकिन मुन्नी ने जैसे ही यह कहा कि क्या यह उसका राज्य है, बच्चों मुन्नी की जो तनी हुई भौहें थी ना वो ढीली पड़ गईं। The bitter truth in Halku's word, Halku के शब्द में जो कड़वी सच्चाई थी ना, came charging at her like a wild beast. Wild beast का मतलब तो जंगली पशु, एक जंगली पशु की तरह है ना, इस पे जैसे हमला होता है ना वैसे पे वैसे हल्कू के शब्दों ने इस पे हमला किया। और जब हल्कू के शब्दों ने इस पे हमला किया ना तो इसकी जो तनी हुई भौवें थी वो ढीली पड़ गईं। और क्या कहती हैं आप सुनिए, कहती हैं she went to the niche. ये जो एन आई सी एच ई देख रहे हो ना, नीस का मतलब होता है बच्चों ताक। एन आई सी एच नीस का मतलब होता है ताक, दीवार में आला या ताक जो मूर्ति मूर्ति आदि रखने के लिए बना रख होता है। She went to the niche, वह ताक के पास गई जो दीवार में बनी थी। टुक आउट द रुपीज, वहाँ से तीन रुपए निकाले। And handed them over to Halku. Hand over का मतलब होता है सौंप देना, और वो तीन रुपए मुन्नी ने हल्कू को सौंप दिए। Then she said, और सौंपते हुए कहा, give up farming this time, अरे इस साल इस किराए की खेती को तुम छोड़ दो। If you work as a hired labourer, अगर तुम मजदूर के रूप में काम करोगे, हायर्ड लेबरर का मतलब होता है जो एक निश्चित रकम के लिए कहीं काम करता है। If you work as a hired labourer, अगर तुम मजदूर के रूप में कहीं काम करोगे, you will at least, at least का होता है अर्थ बच्चों कम से कम, कम से कम get enough food to eat from it, तो कम से कम उस रुपए से पेट भर भोजन तो अवश्य तुम्हें मिल जाएगा। मुन्नी कह रही है कि if you work as a hired labourer, अगर तुम मजदूरी करोगे ना, you will at least get enough food, तब तुमको कम से कम पेट भर भोजन उस पैसे से ज़रूर मिल जाएगा, लेकिन जो किराए की खेती है ना, इससे तुम्हें कुछ नहीं मिलता। No one will be yelling insults at you, और येलिंग इंसल्ट्स का मतलब होता है वो अपमानित करना, धौंस जमाना। And no one will be yelling insults at you, और तुम्हारा कोई अपमान भी नहीं करेगा, तुम पे कोई रौब भी नहीं जमाएगा, तुम पे कोई धौंस भी नहीं जमाए जमाएगा। शाम के शाम को कमा करके आओगे, मजदूरी के रूप में जो पैसे लेकर के आओगे उससे हम लोग अनाज खरीदेंगे और कम से कम भट भरपेट खाना तो खाएंगे ना। लेकिन इस किराए की खेती से तो ये भी नहीं होता। मुन्नी कह रही है fine work farming someone else's land, बहुत अच्छा काम है, किसी दूसरे व्यक्ति के ज़मीन पर खेती करना बहुत अच्छा काम है, इसको छोड़ दो। What ever you earn, जो कुछ भी तुम कमाते हो, what ever जो कुछ भी, what ever you earn जो कुछ भी तुम कमाते हो, you throw back into it, जो कुछ भी तुम कमाते हो इसी खेती में झोंक देते हो। And get insulted in the bargain, और बदले में तुम्हें क्या मिलता है? अपमान, गेट इंसल्टेड। अरे दिन भर मेहनत करते हो, जो भी आमदनी होती है इसी खेती में झोंक देते हो और बदले में तुम्हें उस भूमि का जो मालिक है ना उससे अपमान ही मिलता है। ऐसी खेती को छोड़ दो, त्याग दो, मजदूरी करो, जो कुछ भी मिलेगा उसी से पेट भरेंगे, मुन्नी ने हल्कू से कहा।
आगे देखिए, Halku took the money and went outside. Halku जो था ना, वह मुन्नी से पैसे ले लिया और घर से बाहर निकला। Looking as though he were tearing his heart out, ऐसा लग रहा था कि वह अपना कलेजा, अपना कले, अब सॉरी, ऐसा लग रहा था ना कि वह अपने कलेजे का टुकड़ा, गिविंग इट अवे, कि ज-, वह अपने कलेजे के टुकड़े को किसी को देने जा रहा है। वो तीन रुपए देने नहीं जा रहा। ऐसा लग रहा था कि हल्कू अपने कलेजे का टुकड़ा किसी को देने जा रहा था। देखिए बच्चों, रुपए की अहमियत, तीन रुपए बचा बचा करके रखे थे ये लोग। तो आज अब हल्कू जनवरी में उस पैसे को मालिक को देने जा रहा है। ऐसा लग रहा है कि वह अपने दिल के टुकड़े को, कलेजे के टुकड़े को देने जा रहा है। He had saved the rupees from his work, paisa by paisa for his blanket. वो कंबल खरीदने के लिए एक एक पैसे बचा करके तीन रुपए जमा किए थे हल्कू ने। Today he was going to throw it away. आज वह उन तीन रुपयों को जिनको बचाने के लिए महीनों लगे थे, उस पैसे को देने जा रहा था। विथ एवरी स्टेप, हर कदम के साथ, हिज हेड सैंक, सैंक मतलब ये सिंक का दूसरा रूप है झुक जाना। His head sank lower under the burden of his poverty. Burden का मतलब होता है बोझ और पावर्टी का मतलब होता है गरीबी। हर एक कदम के साथ पैसे देने जा रहा था, हर एक कदम के साथ हल्कू का जो सर था ना, गरीबी की भार से झुका जा रहा था। देखिए बच्चों, गरीबी क्या चीज़ होती है। आइए January Night की पार्ट टू में चलते हैं। ए डार्क January Night, अंधेरी पूस की रात, अंधेरी पूस की रात। इन द स्काई, आप आकाश में देखो, even the stars seem to be shivering, ऐसा लग रहा था कि स्टार्स जो तारे हैं ना, शिवरिंग, वो भी ठंडी से कांप रहे थे। इंसानों की क्या बात। अब हम लोग पार्ट टू में हैं इसके। जनवरी की अंधेरी रात है और आकाश में लग रहा था ना कि तारे भी ठंड से कांप रहे थे। At the edge of his field, अपने खेत के किनारे, एज का मतलब होता है किनारा। Underneath a shelter of cane leaves, cane का मतलब होता है वो गन्ना, ईख, देहात में हम लोग, हम अपने गांव में इसे ऊख भी कहते हैं, और लीव्स का मतलब होता है पत्तियां। तो ऊख के पत्ते की छतरी के नीचे खेत के बगल में हल्कू अपने लिए एक शेल्टर बनाया था, एक झोपड़ी बना लिया था। शेल्टर यहाँ पे वो कहेंगे, आप भी बच्चों अगर गांव के होंगे ना, तो मक्के की खेती अगर आज भी करते होंगे तो खेत के बीचों बीच या खेत के किसी किनारे हम लोग क्या करते हैं कि चार बांस ज़मीन में लगा देते हैं और ऊपर से गन्ने के पत्ते से उसको छा देते हैं और वहीं पे चचरा कुछ बना देते हैं, खाट उट लगा देते हैं और वहीं पे रह करके सो करके मक्के की खेती की पहरेदारी करते हैं। वैसे ही हल्कू भी है ना। अपने खेत के बगल में वो एक ऐसे ही झोपड़ी मड़ई बना लिए थे, ऊख के पत्ते की छतरी बना लिए थे और उसी के नीचे रहते थे। Halku lay on a bamboo cot, bamboo cot मतलब बांस की खाट, और उसी शेल्टर के नीचे, उसी ऊख के पत्ते की छतरी के नीचे ये अपनी बांस की खाट पे लेटे रहते थे। Wrapped up in his old burlap shawl, और रैप अप का मतलब होता है लपेटना, ये अपने आप को लपेटे रहते थे। In his old burlap shawl, burlap का मतलब होता है वो पुरानी उलुल जुलुल, मतलब बेकार, जिसे ठंडी ना जाए, उस शॉल में ये अपने आप को लपेटे रहते थे, खाट पे पड़े रहते थे। शिवरिंग, और वहीं पे कांपते रहते थे, ठिठुरते रहते थे, खेत की पहरेदारी करते रहते थे। जनवरी की रात है। Underneath the cot, underneath the cot, और अंडरनीथ का मतलब होता है नीचे, और उसी खाट के, जिस खाट पे हल्कू सोते थे ना, उसी खाट के नीचे his friend Jabra the dog was whimpering, और उसी खाट के नीचे हल्कू का एक मित्र था जिसका नाम था जबरा। वह इंसान नहीं था बच्चों, वह जानवर था, वह एक कुत्ता था, वह भी नीचे पड़ा रहता था। वाज विम्परिंग, ये जो विम्परिंग देख रहे हैं ना, जो कुत्तों की आवाज़ होती है मंद स्वर में, कुत्ते जो रात को रोते हैं ना, उसी को कुकू कुकू जो बोलते हैं ना, उसी को विम्परिंग बोलते हैं। तो उसी खाट के नीचे इनका मित्र जबरा भी whimpering with his muzzle pressed into his belly. ये जो मजल देख रहे हैं ना, इसका मतलब होता है थूथन, यानी पशु का मुंह कहिए। कुत्ता अपने मुंह को pressed into his belly, belly का मतलब होता है पेट, अपने पेट में घुसाए हुए वहीं पे वो रोने की आवाज़ करता था। Neither of them was able to sleep, ना ही मालिक सो पा रहे थे और ना ही कुत्ता। ठंडी इतनी ज़्यादा थी कि मालिक भी न सो पा रहे थे और कुत्ता भी नहीं सो पा रहा था। हल्कू कर्ल्ड अप, बच्चों आगे लिखा है Halku curled up, curled up जो देख रहे हो ना, इसका मतलब होता है सिकुड़ कर बैठना। Halku curled up drawing his knees close against his chin. Chin का मतलब होता है ठोरी, मुंह और होठ के नीचे का जो हिस्सा होता है ना, दाढ़ी जिसको बोलते हैं, ठोड़ी जो बोलते हैं ना। तो हल्कू जो थे ना, ये अपने आप को समेट करके बैठ गए, अपने नीज को, अपने घुटनों को अपनी ठोड़ी में सटाते हुए कर्लअप हो गए, सिकुड़ करके बैठ गए। एंड सेड, और सिकुड़ करके, ठंडी के मारे सिकुड़ करके बैठते हुए हल्कू ने कहा, कोल्ड जबरा, जबरा ठंडी लग रही है क्या? हल्कू ने कहा। डिडंट आई टेल यू, कहा था ना मैंने तुमको, in the house you could lie in the paddy straw. Paddy straw का मतलब हुआ बच्चों वो धान का पुआल, पुआरा। अरे कहा था ना मैंने कि घर में तुम धान के पुआल में सो जाओ। So why did you come out here, क्यों आए यहाँ पे तुम? Now you will have to bear the cold, आए हो तो ठंडी सहो। हल्कू ने कहा, कहा था ना मैंने कि बहुत ठंडी है, घर में रुक जाओ, पुआल में सो जाओ। Why did you came out here, कहाँ आए तुम यहाँ पे? किसने कहा? हल्कू ने कहा। Now you will have to bear the cold, अब जब आ गए हो तो ठंडी सहो, मरो।
There is nothing I can do, मैं कुछ नहीं कर सकता, मैं तो खुद ठंडी से मर रहा हूँ, तुम भी ठंडी से मरो। You thought I was coming out here to eat puris and sweets, तुम्हें तो लगा था कि मैं यहाँ हलवा पूड़ी खाने आ रहा हूँ। जबरा, तुम्हें तो लगा था कि मैं यहाँ हलवा पूरी खाने आ रहा हूँ। You came running on ahead of me, इसलिए तुम दौड़ते हुए मुझसे आगे चले आए। हल्कू ताना मारते हुए कहते हैं कि तुम तो मुझसे पहले ही दौड़े हुए चले आए, ऐसा लगा कि मैं यहाँ हलवा पूड़ी खाने आ रहा हूँ, मैं यहाँ मिठाई खाने आ रहा हूँ। Now you can moan all you want, जो मर्जी करो, ऐसे रो करके पूरी रात गुजारो। हम्म, तुम्हें लगा था कि मैं हलवा पूड़ी खाने आ रहा हूँ, कितना अच्छा होता घर में रह जाते। जबरा वैग्ड हिज टेल, जो वैग देख रहे हैं ना, इसका मतलब होता है दुम, कुत्ते का जो दुम होता है ना, हिलना हिलाना डुलाना इत्यादि। Jabra wagged his tail without getting up, बिना उठे हुए जबरा जो था ना अपना दुम हिलाने लगा। Protracting his whimpering into a long yawn, ये जो यान देख रहे हैं ना, वा-, वाई ए डब्ल्यू एन, इसका मतलब होता है अंगड़ाई या जम्हाई। तो जो इसकी विम्परिंग, जो वो कू कू मतलब जो रोने की आवाज़ निकाल रहा था ना, तो एक लंबी जम्हाई किया एंड वाज साइलेंट, और चुपचाप जम्हाई करने लगा। Perhaps in his canine wisdom, ये जो कैनाइन विजडम देख रहे हैं ना, इसका मतलब कैनाइन का मतलब होता है कुत्तों से संबंधित और विजडम का मतलब होता है बुद्धिमानी। इसने सोचा, किसने, जबरा ने, ही गेस्ट, उसने अनुमान लगाया that his whimpering was keeping his master awake, कि इसकी विम्परिंग के चलते, इसकी वो रो-, जो कुत्ते की जो आवाज़ होती है ना, ठंडी के कारण जो आवाज़ निकल रही थी, उस आवाज़ के कारण इसके मालिक को नींद नहीं आ रही है, वह सोए नहीं है, ऐसा सोच रहा था। कौन बच्चों? Jabra. Halku reached out his hand, Halku अपने अपने हाथ को फैलाया and patted Jabra's cold back, और पैट का मतलब होता है थपथपाना या हाथ फेरना, और जबरा के ठंडे पीठ पे हल्कू ने अपने हाथ को प्रेम से फैलाया, सहलाया। फ्रॉम टुमारो ऑन, सुन लो जबरा, कल से स्टॉप कमिंग विथ मी, मेरे साथ नहीं आना तुम, कल से तुम मेरे साथ नहीं आना, कल से तुम मेरे साथ नहीं आना, और the cold will get you, नहीं तो तुमको ठंडी लग जाएगी। The this beach of a west wind comes from nobody knows where, bringing the icy cold with it. पता नहीं यह जो पछुआ हवा है ना, अपने साथ इतनी ठंड कहाँ से लाती है, या किसी को पता नहीं है। कल से तुम मेरे साथ नहीं आना, है ना, नहीं तो तुमको ठंडी लग जाएगी। Let me get up and fill my pipe, अरे मुझे अपनी वो पाइप को भरने दो। पाइप वो जो बच्चों क्या कहें इसको, जो वो जैसे वो हुक्का होता है ना, या एक जो वो लोग गांव में जो लोग कुछ वो पीते हैं, पाइप उसको बोलते हैं। तो कह रहे हैं ये हल्कू कि कल से तुम नहीं आना, पता नहीं ये पछुआ अपने साथ कहाँ से इतनी ठंडी लाती है। लेट मी गेट अप, अरे थोड़ा मैं उठ जाऊँ, एंड फील माई पाइप, और जो मैं अपनी पाइप को क्या कर लूँ, भर लूँ। आज वो क्या बोलें इसको, पाइप, जैसे वो गांजा वांजा लोग पीते हैं ना, उसी को बोलते हैं। तो let me get up and fill my pipe, मुझे अपनी पाइप भर लेने दो। I have smoked eight pipefuls pipefuls already, अभी तक मैं आठ पाइप पी चुका हूँ, अभी तक मैं आठ पाइप पी चुका हूँ। But we will get through night somehow, लेकिन फिर भी रात जा नहीं रही है, किसी प्रकार से रात को हम लोग आ, बिता ही लेंगे। दिस इज़ द रिवार्ड, देखो जब रहा, यही रिवार्ड है, यही पुरस्कार है यू गेट फॉर फार्मिंग। देखो यही तो खेती का मज़ा है, यही तो खेती का रिवार्ड है, पुरस्कार है कि आठ चीलम पी चुका हूँ। हाँ इसको चीलम कहिए, आठ चीलम पी चुका हूँ, फिर भी रात नहीं जा रही है। मैं भी ठंडी से मर रहा हूँ, तुम भी ठंडी से मर रहे हो, यही तो खेती का, कृषि का मज़ा है। Some lucky fellows are lying in the houses, कुछ लकी फेलोज, कुछ सौभाग्यशाली लोग अपने घरों में पड़े हुए होंगे। इफ द कोल्ड कम्स, अगर ठंडी आ भी जाए ना, आफ्टर देम, उनके पीछे, the heat just drives it away, तो उनके घर में जो गर्मी है ना वह ठंडी को मार भगाएगी, और यहाँ ठंडी हम लोगों को मार भगा रही है। ए गुड थिक क्विल्ट, उनके घरों में, क्विल्ट का मतलब होता है बच्चों रजाई, उनके घरों में एक मोटी रजाई होगी। वार्म कवर्स, वो गर्म लिफाफे होंगे। ए ब्लैंकेट, कंबल होगा। तो जिनके घर में कंबल है, लिहाफ है, जिनके घर में रजाई है, भला उनको ठंडी क्या मारेगी, उनको ठंडी क्या बिगाड़ेगी। Just let the winter cold try to get them, अरे ठंडी को उनको लगने दो, नहीं लग पाएगी उनको। फॉर्च्यून हैज अरेंज्ड, फॉर्च्यून का अर्थ होता है बच्चों तकदीर, भाग्य, सौभाग्य। Fortune has arranged everything very well. While we do the work, while we do the hard work, somebody else gets the joy of it. बच्चों देखिए हल्कू की इस बात को कह रहे हैं कि fortune has arranged everything very well, while we do the hard work, somebody else gets the joy of it. तकदीर की खूबी है कि मजदूरी हम करें और सुख कोई और भोगे। इसका अर्थ यही बस समझिए कि while we do the hard work, मजदूरी हम करें, and somebody else gets the joy of it, और इसका आनंद, इसका सुख कोई और भोगे। तकदीर की खूबी देखो जबरा। ही गॉट अप, इसी बात को कहते हुए हल्को उठ बैठे। टुक सम एम्बर्स, एम्बर्स का मतलब होता है वो अंगारा जो बुझ गया आग, चिनगारी जिसको कहिए। He took some embers from the peat, वो गड्ढे में से कुछ चिनगारी निकाले। एंड फिल्ड हिज पाइप, और अपने पाइप को भरे। जबरा गॉट अप टू, जबरा भी उठ गया और ये हल्कू भी अपनी चीलम को भर लिए। स्मोकिंग, उस चीलम को पीते हुए हल्कू सेड, हल्कू ने कहा, if you smoke the cold is just as bad but at least you feel a little better. At least का मतलब होता है कम से कम। हल्कू चिलम पीते हुए कहते हैं कि चीलम पीने से जाड़ा तो जाता नहीं, बस थोड़ा सा मन बहल जाता है। Jabra looked at him with eyes overflowing with love. बच्चों, जबरा अपने मालिक हल्कू को देख रहा था, विथ आइज, उन आँखों से, ओवरफ्लोइंग विथ लव, जिन आँखों में प्रेम उमड़ रहा था ना, जबरा की आँखों में अपनी मालिक के प्रति प्रेम उमड़ रहा था, तो प्रेम उमड़ती आँखों से उसने अपने मालिक को देखा। You have to put up with, ये जो पुट अप विथ देख रहे हैं ना बच्चों, इसका मतलब होता है बर्दाश्त करना, सहन करना। You have to put up with just one more cold night, बस आज की रात, एक और रात जबरा तुम बर्दाश्त कर लो, बस आज की रात तुम बर्दाश्त कर लो। हल्कू ने जबरा को कहा। Tomorrow I will spread some straw, कल मैं पुआल बिछा दूंगा। When you bed down in that, जब तुम पुआल में सोओगे, you won't feel the cold, तब तुम्हें ठंडी नहीं लगेगी। हल्कू ने अपने दोस्त जबरा कुत्ते से कहा। Jabra put his own, Jabra put his paws, paws का मतलब पंजा होता है, पैर होता है, on Halku's knees and brought his muzzle close. Jabra जो था ना, अपने पंजों को हल्कू के नीज पे, घुटने पे टिका दिया, and brought his muzzle close, और अपने मुंह को, अपने थुथन को ये हल्कू के पास लेकर के गया। Halku felt his warm breath, Halku ने उसकी गर्म सांस को महसूस किया। किसके सांस को? जबरा के गर्म सांस को महसूस किया। आफ्टर ही फिनिश्ड स्मोकिंग, जब हल्कू ने चीलम पूरा पी लिया, ही ले डाउन, वह लेट गए, and made up his mind, और फैसला किया। मेड अप हिज माइंड का मतलब होता है फैसला करना, और फैसला किया that however things were he would sleep ना, कुछ भी हो जाए, ठंडी कितना हूँ लगे, अब मैं सोऊंगा। आ, चीलम पीने के बाद हल्कू ने यह फैसला किया। But in only one minute his heart began to pound. बच्चों जो पाउंड देख रहे हैं ना, धड़क, तेजी से धड़कने लगना। लेकिन एक ही मिनट में हल्कू का जो कलेजा था ना, ठंडी के कारण तेजी से धड़कने लगा। He turned from side to side, वह उस टूटी खाट पे फटे पुराने चादर को ओढ़े हुए करवटें बदलने लगे। He turned from side to side, करवटें बदलने लगे, नींद आ नहीं रही थी, ठंडी सता रही थी। But like some kind of witch the cold weather continue to torment him. लेकिन ये जो सर्द हवा थी ना बच्चों, ये किसी विच की तरह, चुड़ैल की तरह उनका पीछा छोड़ने को तैयार नहीं थी। कंटिन्यू टू टॉर्मेंट, टॉर्मेंट का मतलब होता है दुख पहुंचाना, पीड़ा पहुंचाना, कष्ट पहुंचाना। हल्कू को कष्ट, पीड़ा, तकलीफ पहुंचा रही थी और हल्कू सोने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन ठंडी के कारण उस खाट पे करवटें बदल रहे थे। When he could no longer bear it, अब जब ठंडी बर्दाश्त नहीं हुई, अब जब हल्कू से ठंडी बर्दाश्त नहीं हुई, he gently picked up Jabra up, तब हल्कू ने जबरा को उठा लिया। पिकअप का मतलब होता है उठा लेना। Picked up and patting his head, और उसके सर को सहलाने लगे। Got him to fall fall asleep in his lap, और लैप का मतलब होता है गोद, और अपने गोद में जबरा को सुलाने की कोशिश करने लगे। देखिए क्या संबंध है इंसान और पशु के बीच। हल्कू ने जबरा को अपने गोद में उठा लिया और उसके माथे को सहलाने लगे ताकि उसे नींद आ जाए, कम से कम मैं न सोऊं, मेरा जबरा सो जाए। The dog's body gave up some kind of stink. Stink का मतलब होता है बच्चों बदबू। जबरा के शरीर से बदबू आ रही थी। But Halku hugging him tight, और हग देख रहे हैं ना, हग का मतलब होता है गले लगा लेना, दोनों बाहों में भर लेना। तो जबरा के शरीर से दुर्गंध आ रही थी, लेकिन फिर भी हल्कू ने अपने दोनों हाथों से उसको हग कर लिया, जोर से अपने गले लगा लिया। Experienced a happiness he had not felt for months, और उस खुशी को इन्होंने एक्सपीरियंस किया, अनुभव किया। He had not felt for months, जो महीनों से खुशी नहीं मिली थी ना, वह खुशी आज जबरा को गोद में उठाने से हल्कू को मिल रही थी। Jabra probably thought he was in heaven, और जबरा अपने आप को आज स्वर्ग में महसूस कर रहा था। वह अपने मालिक के गोद में था, मालिक की गोद जबरा को स्वर्ग की खुशी दे रही थी। And in Halku's innocent heart there was no resentment of his smell. और जो ये रिसेंटमेंट देख रहे हैं ना, नाराजगी होता है, रोष या गुस्सा, उसके शरीर की दुर्गंध से उत्पन्न जो गुस्सा होता है ना, आज हल्कू के इनोसेंट हार्ट, इस, इस निर्दोष हृदय में, इस दोष रहित हृदय में उस बदबू के लिए भी कोई स्थान नहीं था। दोनों एक दूसरे को जकड़े हुए थे और दोनों असीम खुशी प्राप्त कर रहे थे। ही एम्बेरस्ड हिम, एम्बेरस का मतलब होता है बच्चों गले लगा लेना। He embraced him with the very same affection, affection का मतलब होता है प्रेम, स्नेह। He would have felt for a brother और अ फ्रेंड। हल्कू जबरा को गले लगाए हुए थे और उनको वही अफेक्शन, वही उसी प्रेम और वही स्नेह प्राप्त हो रहा था। ही वुड हैव फेल्ट, जो किसी भाई को और दोस्त को गले लगाने से जो खुशी मिलती है, वही खुशी आज हल्कू को जबरा को गले लगाने से मिल रही थी।
He was not crippled. Crippled का मतलब होता है पंगु बना देना, अपंग बना देना। He was not crippled by the poverty which had reduced him to the traits at present. अब हल्कू जो थे ना, हल्कू इस वक्त अपनी गरीबी को भूल चुके थे बच्चों, और अभाव के कारण जो उनकी स्थिति थी ना, उस स्थिति का यहाँ पे कोई, उस स्थिति से यहाँ पे कोई लेना देना नहीं था। रेदर बल्कि इट वाज दो, ऐसा लग रहा था कि दिस सिंगुलर, जो सिंगुलर देख रहे हैं ना, इसका अर्थ होता है असाधारण। दिस सिंगुलर फ्रेंडशिप, ये जो असाधारण दोस्ती थी ना, फ्रेंडशिप किसके बीच, हल्कू और जबरा के बीच, had open all the doors to his heart, उनके दिल के, हल्कू के दिल के सारे दरवाजे को खोल चुकी थी। बच्चों सिंगुलर फ्रेंडशिप का अर्थ हुआ असाधारण दोस्ती, यानी कुत्ते और इंसान के बीच जो यह असाधारण दोस्ती थी ना, कि कुत्ते को गले लगाने से, भाई को गले लगाने से जो खुशी मिलती है, मित्र को गले लगाने से जो खुशी मिलती है, वही खुशी आज हल्कू को मिल रही थी। और ये जो सिंगुलर फ्रेंडशिप थी ना, और जो यह असाधारण दोस्ती थी ना, had opened all the door, सारे दरवाजे खोल दिए थे, टू his heart, हल्कू के दिल के सारे दरवाजे को यह दोस्ती खोल खोल चुकी थी। एंड ब्रिलियंटली इल्यूमिनेटेड, और इल्यूमिनेट का मतलब होता है प्रकाशित करना, and brilliantly illuminated every atom of it, और उनके शरीर का जो कण कण था ना, शरीर का जो कतरा कतरा था ना, वह आज प्रदीप्त था। आज उसमें दिवाली की तरह आज उनका पूरा शरीर प्रकाशित था, क्योंकि वह जबरा के गले लगे हुए थे। सडनली, अचानक, Jabra picked up the noise of some animal, अचानक कुछ पशुओं की आवाज़ जबरा के कानों तक पहुंची। दिस स्पेशल इंटीमेसी, इंटीमेसी का मतलब होता है बच्चों घनिष्ठता। This special intimacy had produced a new alertness, सावधानी, in him that disdained the onslaught of the wind. बच्चों जो डिसडेन देख रहे हैं ना, ध्यान नहीं देना, डिसडेन का अर्थ हुआ तिरस्कार करना, अवज्ञा करना, और ऑनस्लॉट का मतलब होता है उग्र आक्रमण या तीखा विरोध। ऑफ द विंड, यानी हवा का जो आक्रमण था ना, ठंड सर्द हवा का जो आक्रमण था, उसकी परवाह किए बिना हल्कू जो था ना, स्प्रिंगिंग अप, कूद पड़ा, स्प्रिंगिंग अप, कूद पड़ा। He ran out of the shelter, वह शेल्टर से बाहर निकला, वह ऊख के पत्ती के नीचे वह भी पड़ा हुआ था, वहां से बाहर निकला एंड बिगन टू बार्क, और जोर जोर से भौंकने लगा। हल्कू व्हिसल्ड, हल्कू ने सीटी बजाई, and called him several times, और कई बार कहा Jabra Jabra, but Jabra would not back to him, लेकिन जबरा हल्कू के पास नहीं आया। He went on barking, भौंकता रहा भौंकता रहा। Why while he ran round through the furrows, ये जो फरोज देख रहे हैं ना, इसका मतलब हल रेखा, यानी खेत में जो वो बीज गिराने के लिए जो हल से रेखा हम बनाते हैं उसी को फरो बोलते हैं। उसी हल रेखा की में से वो आ रहा था, जा रहा था, ऑफ द फील्ड, खेत में लगातार भोंक रहा था। कौन? जबरा।
क्योंकि कुछ पशुओं की आवाज़ उसके कानों तक पहुंची थी। He would come back for a moment, एक पल के लिए वह जब जबरा हल्कू के पास आया। Then dash off, dash off का मतलब तेजी से भागना। Then dash off again at once, फिर से तुरंत दौड़े दौड़े भागे भागे खेत की तरफ गया। The sense of duty had taken possession of him as though it were desire. उसके अंदर जो कर्तव्य बोध था ना, वह जाग चुका था। किसके अंदर का? किसके अंदर का? जबरा के अंदर का। और यही उसकी इच्छा भी थी कि कैसे मैं अपने मालिक की फसल को, है ना, आवारा पशुओं से बचाऊं। बच्चों, पूस की रात यह Premchand धनपत राय के द्वारा रचित जो पाठ है ना वर्ग दस में, इसके बाकी जो पार्ट थ्री और पार्ट फोर है ना, वो मैं अगली वीडियो में बनाऊंगा। अगर यह पूस की रात पार्ट वन और पार्ट टू आपको अच्छी लगी तो मेरे चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें, आ, अपने सुझाव भी हमें दें। आपके सुझावों पे मैं काम करूंगा, मैं आपको भरोसा दिलाता हूं। और इस वीडियो को समाप्त करने से पहले मेरे साथ बोलिए जय हिंद।